Dear students, मैं आज आपको से काता हूँ कि chemical equation को कैसे balance किया जाता है step by step बहुत आसान तरीके से यह दिर्खी प्रॉब्लिम दिर्खी सबसे पहले क्या करेंगे इसको LSS में and LSS में डिवाइड किजिए डिवाइड कर लिया, phosphorus 1, oxygen 2, phosphorus 2, oxygen 3 करने बाद क्या करेंगे, दोने साइट के जो elements दिर्खी उनके numbers चेक करते हैं बराबर है या नहीं बराबर है fast press 1 दे रखा है, यह 2 दे रखा है, यहां 2 दे रखा है यहां 3 दे रखा है, तो यह reaction हमारी balance नहीं है अप क्या करना पड़ाएगा, reaction को balance करना पड़ाएगा, 2 का multiply करके देखते हैं पर 2 का multiply किया तो क्या होग मारा? यहां पर यह होगा, हमारा 4 होगया, 2 का multiply इधर भी होगा, तो क्या होग मारा oxygen 6 होगया, clear होगया दि अब क्या करेंगे यहां फोर में पड़ाएजर किजिए तो यह फॉर ह समय हान आपकी हो गया ओकसिद रखाया पर तो यह त्री का किजिएगा तो क्या हो गां को समय है इतना क्रे बाद कशेक्चा चेक पी-जो ट। तो यह क्या हुआ रेक्षन बैलन्स हो गई है मैंने आपको सिखाया बहुत आसान त्रीके से रेक्षन को कैसे बैलन्स कि जाती हैसे ही वीडियो को पाने के लिका करेंगे चैनल को सब्सक्राइब किजिए साथ में भेज रूप पूस किजिए इंटर ने शूरी मैं थैंक्स प इंटर यह सब्सक्राइब किजिए साथ एर इंटर इंटर से रेक्षन का मैं सक्राइब क्थशन फट्सक estasब्सकी